या आप सब का स्वावत है तो आज का हम प्रोक्यारोटिक सेल के बारे में पढ़ेंगे यह जिसके उपर डारेक्ट नीट का कोश्चन बन सकता है या फिर आपको बोल्ड एक्जाम में फिल्इंग तेप कोश्चन आप सकता है जैसे आपको पता ही होगा कि दो टाइप के cells होते है that is prokaryotic and eukaryotic prokaryotic यान eukaryotic ये दो प्रकार के cell पाय जाते है first kingdom जो होता है हमारा मोनेरिया उसमें सारे bacteria होते है सारे bacteria होते है और जो prokaryotic cell होता है वो इनी bacteria में पाया जाता है अगर हमें prokaryotic cell का example देना हो तो हम bacteria को बता समझे सारे बैक्टेरिया prokaryotic cell होते हैं तो आज के इस वीडियो में हम इसी prokaryotic cell के तीन layer के बारे में जानेंगे यह है bacteria bacteria की सबसे अंदर वारी layer को हम कहते है plasma membrane इसके उपर और एक होती है इसे कहते है cell wall इसके उपर और एक layer होती है जो कि eukaryotic cell में नहीं पाई जाती eukaryotic cell में सिर्फ होता है plasma membrane and cell wall पर prokaryotic cell में protection के लिए और एक layer होती है जिसे हम कहते है glycocalyx जिसे हम कहते है glycocalyx so first वाली layer को हम कहेंगे plasma membrane so first वाली layer is plasma membrane then second वाली layer को हम कहेंगे cell wall and then third वाली layer is a glycocalyx third वाली layer जो है glycocalyx आपको ये बात याद रखनी है कि eukaryotic cell में और prokaryotic cell में ये एक difference है कि उसमें glycocalyx नहीं होती है I repeat eukaryotic cell में glycocalyx नहीं होती है उसमें सिर्फ plasma membrane and cell wall पाई जाती है so एक major difference है जो आपको याद रखना है इस पर direct portion आ सकता है neet में so you have to remember this thing second thing is आपको पता होना चाहिए कि ये तीन layer किस चीज से बनी है so हम ये पढ़ेगी कि ये तीन layers किस चीज से बनी होती है prokaryotic cell में हम इसको थोड़ा अच्छी तरीके से लिखेंगे ताकि हम आच्छी से समझ में आ जाए so ये है bacterial cell जिसके तीन layer है यहाँ पे DNA पड़ा होता है जो कि खुला ही होता है कोई भी membrane bound organal नहीं होता है कुछ ribosomes भी होते हैं यहाँ पर so आप देख सकते हैं कि सबसे अंदर वाली जो layer होती है वो that is plasma membrane जो कि phospholipid से बनी होती है इसमें lipid word आ रहा है तो आप समझ सकते हैं कि Capad회 से बनी है और यह बनी होती है peptidoglycan की peptidoglycan glycan word आ रहा है तो समा सकते कि कार्वाहिडर से बनी है यह सबसे बाहर होती हैं वह है glycokalys k 맛있 2011 देख बायको वर्हार होती है तो यह भी किसे बनी हैं कार्वहिडर्र लियर होती है जो कि protection के लिए होती है